नवस्कार दोस्तो स्वागते आप सभी का एक और नई वीडियो में दोस्तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि Phone Pay का नया एकाउंट कैसे बनाते हैं अगर आप जो है Phone Pay का नया एकाउंट बनाना चाहते हैं ये वीडियो बड़े ध्यान से देखेगा आपको क्या काम करना है सबसे पहले play store से phone pay application को download कर लेना है या फिर phone pay का direct link इस video का description box में मिल जाएगा वहां से भी click करके आप इस application को download कर सकते हैं download करने के बाद install कर लेजेगा install करने के बाद आप यहां से भी open कर सकते हो या फिर जब आप install कर लेंगे तो आपके जो mobile phone में है यह application आ गई है ठीक है आपको पीछे जाना है यह application जो है यहाँ पर मिल जाएगी आपको जो है phone pay जो application है उसे open कर लेना है open करने के बाद सबसे पहले आपको अपना mobile number डालना है और यहाँ पर आपको वाला mobile number डालना है जो आपके bank account के साथ link है यानि कि जो आपके bank खाते से number जुड़ा है वही number जो है आपको यहाँ पर डालना है mobile number डालने के बाद आपको proceed पर क्लिक करना है इसके बाद जो भी आपने mobile number डाला है उस पर OTP जाएगा और automatic verify भी हो जाएगा जो कि आप देख पा रहे हैं इसके बाद जो है आपको यहाँ पर उपर वाले option पर क्लिक कर देना है allow using the app इसके बाद आपको allow पर क्लिक कर देना है इसके बाद जो आपका phone pay का account है वो successfully बन जाएगा जो कि आप देख सकते हैं welcome to phone pay लिक करके आगया है अब यहाँ पर जो है आपको bank account link करने का option मिलेगा अगर आप अपने phone pay को चलाना चाहते हैं उससे जो है transaction करना चाहते हैं जैसे कि पैसा भेजना हो, पैसे प्राप्त करना हो, रिचार्ज वगरा करना हो तो उसके लिए जो है आपको अपने phone pay में अपने bank account को link करना होगा नीचे काफी सारे bank दिये गए हैं आप इसमें से भी select कर सकते हो या फिर यहाँ पर click करके अपने bank account नाम भी search करते हो अगर आपके सामने ऐसी screen नहीं आ रही है आपके सामने जो है phone पे जो है कुछ इस तरह से खुल गया है तो आप अपना bank account कैसे add करोगे बड़े ध्यान से समझिएगा आपका जो phone पे का screen है वो आपके सामने इस तरह से दिखाए देगा यहाँ पर जो है आपको option दिखाए देगा add bank account का तो आपको क्या काम करना है इसी पर click कर देना है add bank account पे फिर जो है आप उस वाले page पर आ जाओगे अब नीचे की side में आपको बहुत सारे bank दिए गए हैं आप इसमें से जो भी आपका bank है जो आप phone पे के साथ link करना चाते हैं उस bank को जो है select करना है तो जो हमारा bank है वो union bank of India है जो की उपर ही मिल गया है अगर आपका bank यहाँ पर नहीं मिल रहा है तो आप यहाँ पर click करके भी search कर सकते हो जैसे की union bank है तो हम यहाँ पर union bank जैसे ही लिखना शुरू करेंगे वो bank जो है यहाँ पर आ जाएगा ठीक है तो हम इस bank को select कर लेंग इसके बाद जो है आपको validate mobile number का option मिलेगा इसका मतलब यह है कि आपको अपने phone से SMS भेज करके अपने account को validate कराना होगा अगर आपके phone में दो SIM है तो इसमें से आपको उस SIM को select करना है जो आपके bank खाते के साथ link है तो जो आपकी SIM link है उसी पर आप click करेंगे जैसे कि यह वाली link है तो इस पर click कर लेंगे वरना इस पर SIM को select करने के बाद आपको continue पर click करना है इसके बाद जो है इस तरह से option आएगा यहाँ पर जो है आपको allow पर click करना है और यहाँ पर जो है यहाँ पर send की processing चलेगी सारा काम automatic होगा आपको कुछ करने की जरूरत ही नहीं है और यहाँ message चला जाएगा और automatic आपका जो bank account है वो add भी हो जाएगा जो कि आप देख सकते है ठीक है अब जो है आपका bank account आपके सामने आ जाएगा जो कि आप देख पा रहे हैं अब यहाँ पर आपको क्या कम करना है set pin का option है अब आपको एक अपना UPI pin set करना होगा अब यह UPI pin क्या हो करने के लिए आपको UPI pin set करना होता है वही जो है आपका important pin होता है जब तक आप UPI pin नहीं डालोगे तब तक आप किसी को पैसा नहीं भेज़ पाओगे ठीक है UPI pin set करने के लिए आप यहाँ पर भी click कर सकते हो या फिर नीचे की side में आपको set UPI pin का option मिलेगा इस पर click अगर आपके पास ATM card नहीं है तो आप अपने आधार card से भी phone pay का account बना करके सारे काम कर सकते हो अगर आपके पास ATM card नहीं है तो नीचे authenticate using आधार यह जो लिखावा इस पर click करेंगे इसके बाद जो है आधार card का option आजाएगा इस पर click करके continue पर click करके आगे बढ़ेंगे ज process बिल्कूल आसान है गबडाने के कोई बात नहीं है ATM card number डालने के बाद expiry date और month डालने के बाद आपको continue पर click करना है इसके बाद जो है बैंके की तरफ से six digit का OTP आएगा इस तरह से automatic verify हो जाएगा आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है नीचे की side में यह जो tick सही का है इस पर tick कर देना है इसके बाद आपसे पूछा जाएगा इंटर four digit ATM pin तो जो आपके ATM का pin है चार अंको का वो pin यहाँ पर डालना है अपना ATM का pin डालने के बाद आपको यहाँ पर सही के निसान पर click करना है अब यहाँ पर जो है आपको phone pay का UPI pin set करना होता है UPI pin क्या होता है जि उसी तरह से phone pay से अगर आप payment किसी को भेजोगे यानि पैसा किसी को भेजोगे तो यह UPI pin मांगता है और जब आप UPI pin डालोगे तब ही उसको पैसा transfer होगा तो UPI pin एक तरह से कह सकते हो एक security pin होता है जिसे किसी को बताना नहीं होता है जो भी आप UPI pin रखना चाहते हो चार अ पिन सेट करने के लिए option आ सकता है तो कितने भी अंको कर है आपको यहाँ पर अपना UPI pin सेट कर लेना है जो भी आप UPI pin रखना चाहते हैं वो UPI pin आपको डाल देना है कोई भी चार अंक आपको जो याद रहे वो आपको यहाँ पर डालने के बाद नीचे जो सही का निसाने इस पर टिक लगा देना है अब आपको कनफर्म करना है वही UPI pin जो अभी आपने डाला है उसी UPI pin को आपको दोबारा यहाँ पर डालना है कनफर्म UPI pin में आपको वही चार अंको का नंबर दोबारा डाल देना है नीचे जो सही का बटन है इस पर दोबारा से क्लिक कर देना है इसके बाद जो है आपका UPI pin set हो जाएगा अब नीचे जो है आपको send 1 rupees to friend का message मिल जाएगा आप यहाँ पर send to 1 rupees friend इस पर click करके अपने किसी भी दोस्त को 1 rupees भेज करके देख सकते हो कि आपके phone pay से पैसा जा रहा है कि नहीं अब जो है आपका phone pay का account successful बन चुका है आप check balance पर click करके अपना balance भी check कर सकते हैं आपका account number उपर दिखाई देगा इस पर click करिएगा अपना UPI pin डालिएगा UPI pin डालने के बाद जैसे ही आप सही के option पर click करेंगे तो आपका जो balance है वो इस तरह से दिखाई देगा